हेलो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी में मैं आपके लिए आई हूँ Blackforest thick shake. जी हाँ, ब्लैक फॉरेस्ट जो आपने अभी तक खाया होगा केक में और आइसक्रीम में, और अब आप उसको Thick shake में भी ट्राई कर सकते हैं। खाने में ये बहुत ही अच्छा है, बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। तो यहाँ पे मैंने ये लिया है चॉकलेट मड केक। आप उसके बदले में कोई भी चॉकलेट स्पंज का केक ले सकते हैं। और इसको मैं थोड़े से दूध में पाँच मिनट के लिए छोड़ूंगी भीगने के लिए। बस हमें इतना ही दूध लेना है कि ये इसमें इस तरीके से डूब जाए। इसको बहुत ज़्यादा दूध नहीं डालना है। और इसको मैं पाँच मिनट के लिए छोड़ती हूँ। और यहाँ हम लेंगे एक जार। इस जार में मैं डालूँगी दो टेबलस्पून चीनी, one eighth T S P coffee powder. यहाँ पे मैं नेस्कैफे क्लासिक कॉफ़ी यूज़ कर रही हूँ। One fourth T S P cocoa powder, one tablespoon Bournvita. और यहाँ मैंने लिए हैं तीन फ्रोज़न चेरी। इसको भी छोटे छोटे पीस में कट करके इसमें मिक्स करेंगे। और अब इन आइटम को मैं एक बार मिक्सी में चला के इसको बारीक पीस लूँगी। तो ये देखिए, इस तरीके से पीसने के बाद इसमें मैं ऐड करूँगी हमारा चॉकलेट और सॉरी जो चॉकलेट केक था उसको और दूध को जो मैंने मिक्स किया था। अब इस बार इस केक के साथ इसको हम अच्छे से पीस लेंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से ये बहुत ही अच्छा ही चॉकलेट जैसा पेस्ट बन गया है। इसमें मैं ऐड करने वाली हूँ एकदम ठंडा फुल क्रीम मिल्क। और यहाँ मैं तीन ग्लास बनाऊंगी, इसलिए मैं दो ग्लास दूध ऐड कर रही हूँ, क्योंकि केक और बाकी आइटम से वो तीन ग्लास आराम से रेडी हो जाएंगे। और जो लास्ट इंग्रेडिएंट जाएगा वो है इसमें ये स्ट्रॉबेरी एसेंस। बस दो से तीन बूंद ही हमें डालना है। और अब इसको हम अच्छे से मिक्सी में चला लेंगे और हमारा मिल्क शेक रेडी है। और इसको मैं सर्व करूंगी अब ग्लास में। तो यहाँ हमारा Thick shake बन के रेडी है। और इसको मैं डेकोरेट करने वाली हूँ थोड़े से वाइट चॉकलेट के साथ, जिसको मैंने ग्रेट किया है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसके बिना भी ये Thick shake बना सकते हैं। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो इसको एक बार ट्राई करें, इंजॉय करें और मेरे साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching. कैसा लग रहा है तुमको?
अच्छा लग रहा।
दे दो, अच्छा नहीं लग रहा तो मैं पी लेती हूँ।
नहीं, मेरा ये।